ग्वालियर जिले में किताबें और स्कूल यूनिफॉर्म में अभिभावकों के साथ ठगी की शिकायतों के बाद पैंतीस स्कूलों को नोटिस जारी किया गया है। आपको बता दें कि जिले में बीते कई दिनों से किताबें और स्कूल यूनिफॉर्म में अभिभावकों से ठगी को लेकर लगातार शिकायतें आ रही थी, जिसमें स्कूल और दुकानदारों की कई खामियां भी सामने आई थी। वहीं कलेक्टर रुचिका चौहान के निर्देश पर स्कूलों की जांच के लिए संबंधित एस डी एम के नेतृत्व में जिले में आठ टीमें गठित की गई हैं और इन गठित टीमों द्वारा जांच में सामने आया है कि स्कूलों में कई और अस्त अव्यवस्थाएं हैं और स्कूल ड्रेस के मामलों में भी कई स्कूलों की भूमिका संदिग्ध मिली है, जिसके चलते जिला शिक्षा अधिकारी ने शहर के पैंतीस स्कूलों को नोटिस जारी किया है। साथ ही कारण बताओ नोटिस में स्कूलों में मिली खामियां व अव्यवस्थाओं को लेकर जवाब मांगा गया है। जानकारी के अनुसार जिन स्कूलों को नोटिस जारी किया गया है उसमें शहर के नामी गिरामी स्कूल भी शामिल हैं।
नवीन शैक्षणिक सत्र जो है एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से प्रारंभ हो गया है और इस सत्र प्रारंभ होने पर विभिन्न पालकों द्वारा विद्यालयों में अपने बच्चों को प्रवेश दिलाया जाता है और बच्चे यहाँ पढ़ते हैं और उनसे स्कूल विद्यालय वाले फीस संग्रहित करते हैं। मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के आदेश तथा जो हमारे विभाग का राजपत्र है उसके नियमों के अंतर्गत विद्यालयों को संचालित करने के लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं। उन प्रावधानों के तहत जो है विद्यालय प्रबंधन जो है विद्यालय का संचालन करता है। तो इस सत्र के प्रारंभ होने पर माननीय कलेक्टर महोदय द्वारा गत वर्ष की भांति इस वर्ष भी एक धारा एक सौ चवालीस की अधिसूचना लागू की गई, जिसमें ये प्रावधान किया गया कि जो व्यक्ति जिसका बच्चा जो है वो विद्यालय में पढ़ रहा है और किसी प्रकार के उसको कोई दिक्कत आती है तो वो आ, हमारे द्वारा जो ईमेल एड्रेस या समक्ष में कार्यालय में अवगत करा सकेगा और प्रशासन उस पर कार्रवाई करेगा। इसी क्रम में जो है वो जिला प्रशासन द्वारा राजस्व अधिकारियों और हमारे संयुक्त संचालक और स्वयं मेरी तथा डी पी सी की कई टीमें यहाँ पर बनाई गई और उन सभी दलों ने विद्यालयों और पुस्तक विक्रेताओं के यहाँ निरीक्षण किया। दो दुकानों पर कार्रवाई की गई है जिला प्रशासन के द्वारा और जो विद्यालय हम लोगों ने निरीक्षित किए थे उनमें जो कमियां पाई गई थी उन कमियों से माननीय कलेक्टर महोदय और जिला प्रशासन को अवगत कराया गया और चूँकि वो कमियां थीं इसलिए उनको जो है कारण बताओ सूचना पत्र जारी किया गया।
लगभग कितने स्कूलों को जारी किया?
लगभग पैंतीस स्कूल अभी जो है हमने उनको कारण बताओ सूचना पत्र जारी किया है।